Hello friends, welcome to Alpana's cooking style. आज हमने बनाया Kolkata स्टाइल की स्पेशल Ghugni, मीन्स सूखी मटर की सब्जी। Bengali में इसे Ghugni कहते हैं। ये Ghugni Bengal का फेमस street food है। स्कूल कॉलेज रोड के सामने हमेशा ही मिलता है। ये Ghugni ब्रेकफास्ट में रोटी पराठा पूरी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पे 250 ग्राम मटर लिया, इसे अच्छी तरह धो के रात भर भिगा के रखा। रात भर मीन्स अब 8-9 घंटा भिगाने से ही हो जाएगा। इसे अब हम सीटी लगाएंगे। मैंने मटर को छान के कुकर में डाल देते हैं और इसमें थोड़ा पानी डालेंगे। इतना पानी डालेंगे जिसे मटर डूब जाए। और डाल देंगे 4-5 हरी मिर्ची, हाफ टी स्पून नमक और थोड़ी से हल्दी। और इसे हम गैस में बैठा के हाई फ्लेम में 2 सीटी लगाएंगे। देखिए 2 सीटी में ही मटर सॉफ्ट हो गया, लेकिन बिल्कुल नहीं पिघल गया। मटर की क्वालिटी के हिसाब से 3 सीटी भी लग सकता है, लेकिन उससे ज़्यादा नहीं लगाना, ताकि मटर एकदम पिघल जाएगा तो अच्छी तरह Ghugni नहीं बनेगा। यहाँ मैंने कढ़ाई गरम करके कुछ खड़े मसाला फ्राई कर लेते हैं। मैंने एक तेज़पत्ता तोड़ के दिया, 2 सूखी लाल मिर्च, कुछ साबुत धनिया, 1 टीस्पून जीरा और Garam Masala, लौंग, इलायची और दालचीनी। इसे हल्का खुशबू आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। देखिए मसाला भुन चुका है, इसे हम एक साइड में उतार के रखते हैं। मैंने medium size को एक आलू को ऐसे टुकड़ा करके काट लिया और इसे हल्का ब्राउन होने तक हम फ्राई करेंगे। कढ़ाई गरम करके तेल डाल दिया। आप डाल देंगे काटी हुई आलू और इसे हल्का ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। कढ़ाई में मैंने 2 टेबलस्पून तेल डाल दिया। ये तेल गर्म होने के बाद डाल देंगे 1 tsp जीरा और जीरा चटकने लगा। अब डाल देते हैं 2 medium size की काटी हुई प्याज। अब इसमें डालेंगे 1 tsp अदरक पेस्ट और हाफ टी स्पून लहसुन पेस्ट। ये अदरक लहसुन को हमने थोड़ा भून लेते हैं।
और इसके बाद डाल देंगे एक बड़े साइज़ की काटी हुई टमाटर। टमाटर डालने के बाद ये डाल देंगे इसमें हाफ टी स्पून नमक, ताकि जल्दी से टमाटर सॉफ्ट हो जाए। थोड़ी देर फ्राई करने के बाद टमाटर सॉफ्ट हो गया। अब इसमें डाल देते हैं हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, दो टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और डालेंगे एक टीस्पून Jeera Powdered. सारे मसाला को अच्छी तरह फ्राई करेंगे। अब थोड़ी सी पानी डाल देते हैं ताकि मसाला ना जल जाए। इस मसाला को हम कंटिन्यू फ्राई करेंगे जब तक इसका ऊपर तेल निकलना है। देखिए मसाला के ऊपर तेल निकला है। अब इसमें डाल देंगे जो आलू मैंने फ्राई करके रखा था उसी आलू, और आलू के साथ मसाला को मिला लेते हैं। आलू के साथ मसाला मिक्स हो गया। अब इसमें डाल देंगे मटर। मटर मैंने थोड़ा से छान छान के डाल ली हूँ ताकि थोड़ा से मसाला के साथ मिक्स करने में आसान रहेगा। ये थोड़ी देर हम सारे मसाला के साथ मिक्स कर लेते हैं। फिर डाल देंगे जो मटर का साथ बाची हुई पानी, वो पानी और पानी डाल के मिला लेते हैं। लेकिन ये अभी भी थोड़ा से गाढ़ा दिख रहा है, इसमें और एक कप पानी डाल देते हैं और पानी डाल के इसे हम ढककर लो टू मीडियम फ्लेम में पाँच मिनट कुक होने देंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन निकाल के चेक कर लेते हैं। मटर और आलू गल चुका। इस टाइप पे नमक चेक कर लेंगे। पहले भी मैंने नमक डाला था, उसी हिसाब से और क्वार्टर टीस्पून नमक डाल देते हैं। नमक डाल के अच्छी तरह मिला देंगे। अभी डालेंगे भुनी हुई Garam Masala. मैंने यहाँ पे छोटे तीन चम्मच Garam Masala डाल दिया। डाल के पूरा सब्जी के साथ मिक्स कर देंगे और डाल देंगे हाफ टी स्पून चीनी। ये चीनी में सब्जी का बैलेंस बना रहता है और बहुत टेस्टी भी होता है। कोई अगर चीनी पसंद ना करे तो उसे अवॉइड करें। रेडी हो गया ghugni. अब इसके ऊपर डाल दिया कुछ काटी हुई धनिया पत्ता और पाँच मिनट इसे हम कढ़ाई पे रहने देंगे। Ghugni बाउल में निकल लिया। इसे हम थोड़ी सी गार्निश करेंगे।
इसके ऊपर डाल देते हैं थोड़ी काटी हुई प्याज, थोड़ी सी धनिया पत्ता और थोड़ी सी नमकीन भुजिया। ये ऑप्शनल है, लेकिन इसे अगर चाट के हिसाब से खाए तो बहुत ही बढ़िया लगता है। मेरी ये ghugni की रेसिपी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक शेयर एंड कमेंट्स कीजिए और बेल बटन प्रेस करें ताकि मेरा आने वाला वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। फिर मिलेंगे और एक रेसिपी के साथ। Bye, take care.